आज की इस वीडियो में हम 1 से 2 साल तक के बच्चे के लिए यह Monkey Cap बनाकर तैयार करेंगे।
इस कैप को बनाने के लिए हम ओसवाल की फैंसी knitting yarn का यूज़ कर रहे हैं और 8 नंबर हम Salai का यूज़ कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम Salai में फंदे डालेंगे। इस कैप को बनाने के लिए हम Salai में 70 फंदे डाल रहे हैं। तो इस साइड एक्स्ट्रा धागा रख लेंगे एक साइड इस तरह से, और यहाँ पर स्लिप not बनाएंगे और Salai में फंदे डालेंगे। इसे हम Salai पे बांध लेते हैं और इस तरह से हमें Salai में फंदे डालने हैं। जो भी तरीका आपको आता हो Salai में फंदे डालने का, उस तरीके से आप Salai में फंदे डाल लें। तो देखिए इसी तरह से हम Salai में 70 फंदे डाल लेते हैं। ये हमने Salai में 70 फंदे डाल लिए हैं और अब यहाँ से हम बुनना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ से हम सबसे पहले बॉर्डर बना रहे हैं, तो 2 उल्टे और 2 सीधे का ये बॉर्डर हमें बनाकर तैयार करना है। तो यहीं से हम बुनना स्टार्ट करेंगे और यहाँ से 2 फंदे हम उल्टे बुन लेते हैं। तो ये हमने बुना एक फंदा और ये दो फंदे हमने उल्टे बुन लिए। धागे को पीछे करेंगे और 2 फंदे हम सीधे बुनेंगे। यहाँ से ये एक और ये दो, धागे को आगे करेंगे और 2 फंदे उल्टे बुनेंगे, ये एक और ये दो। फिर 2 फंदे सीधे बुनेंगे, ये एक और ये दो। यहाँ पर हम सीधे फंदे फ्रंट लूप से ही बुन रहे हैं। अब धागे आगे करेंगे और 2 फंदे उल्टे बुनेंगे, ये एक और ये दो। फिर धागे पीछे करेंगे। देखिए यहाँ पर ये इस साइड से धागे का फ्रंट लूप है और ये बैक लूप है, तो हम फ्रंट लूप से ही फंदे सीधे बुन रहे हैं, ये एक और ये दो। तो ऐसे ही 2 उल्टे और 2 सीधे फंदे बुनते हुए हमें ये Salai यहाँ तक कंप्लीट करनी है। देखिए ये आखिरी के 2 फंदे हैं, इनको भी हम बुन लेते हैं। तो देखिए ये Salai हमने कंप्लीट कर ली है यहाँ तक बुनकर, और अब हम इस साइड से बुनेंगे। तो इस साइड से हमें वैसे ही बुनना है, जो फंदा जैसा है उसे वैसे ही बुनना है, उल्टे को उल्टा और सीधे को सीधा। तो देखिए आखिरी के 2 फंदे हैं, ये इस साइड से हमने उल्टे बुने हैं, लेकिन ये इस साइड से सीधे हैं हमारे पास, और ये वाले फंदे हमारे पास हैं उल्टे। तो आप इनको ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि उल्टे फंदे कैसे होते हैं और सीधे कैसे होते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये दो फंदे सीधे हैं और ये दो फंदे उल्टे हैं। जो उल्टे फंदे होते हैं देखिए यहाँ पर आपको गांठ जैसा दिखाई देगा इनके ऊपर, यहाँ पर तो ये उल्टे हैं, ये सीधे हैं, इसके बाद में ये सीधे हैं, फिर ये उल्टे हैं, ये सीधे हैं, फिर दो उल्टे, दो सीधे और ये दो उल्टे, इस तरह से ये फंदे हैं। तो उल्टे फंदे को उल्टा बुनना है और सीधे फंदे को सीधा बुनना है। तो देखिए यहाँ पर ये दो फंदे सीधे हैं स्टार्टिंग के, तो इनको हम सीधा बुन लेते हैं। धागे को आगे करेंगे। अब ये दो फंदे उल्टे हैं तो इनको हम उल्टा बुन लेते हैं। अब नेक्स्ट दो फंदे सीधे हैं तो इनको हम सीधा बुनेंगे। नेक्स्ट दो फंदे उल्टे हैं तो इनको हम उल्टा बुनेंगे। तो इसी तरह से दो उल्टे और दो सीधे का ये बॉर्डर हमें बनाकर तैयार करना है। यहाँ तक कंप्लीट कर लेंगे। फिर इस साइड से भी वैसे ही बुनेंगे, दो उल्टे और दो सीधे। तो ऐसे ही बुनते हुए हमें इसे कंप्लीट करना है। उल्टे फंदे को उल्टा और सीधे को सीधा बुनना है। ये देखिए, ये हमने दो उल्टे और दो सीधे फंदे यहाँ तक बुनकर कंप्लीट कर लिया है। तो इसकी हाइट हम आपको बता देते हैं। तो ये लगभग हमने 4 इंच तक इसे बुन लिया है यहाँ तक। और यहाँ से इसकी हम आपको चौड़ाई भी दिखा देते हैं। तो बिना खींचे इसकी चौड़ाई हमारे पास है 6.5 इंचेस। तो ये दो उल्टे और दो सीधे का ये बॉर्डर है, तो ये काफी इस तरह से खिंच जाएगा, स्ट्रेचेबल है ये। तो देखिए इसको खींच के भी हम आपको बता देते हैं। देखिए तो लगभग 9.5, तो ये और भी ज़्यादा खिंच जाएगा इस तरह से, काफ़ी खिंचाव है इसके अंदर इस तरह से। तो ये लगभग देखिए 10 इंच, इतना खींचने के बाद में 10 इंच हो गया, और ज़्यादा खींचेंगे और भी ज़्यादा खिंच जाएगा ये इस तरह से। तो इतना बनाने के बाद में अब हम यहाँ से बुनना स्टार्ट करेंगे फिर से। तो देखिए ये सीधा साइड है और इस साइड से ये उल्टा साइड है। तो ये सीधे साइड से हम सारे फंदे सीधे ही बुन लेते हैं। तो यहीं से इस तरह से ये हमें सारे फंदे सीधे ही बुनते जाना है। तो ये सीधा साइड है, सीधे साइड से सारे फंदे सीधे बुनेंगे इस तरह से। तो यहाँ तक ये Salai कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ तक ये Salai हमने कंप्लीट कर ली है, सारे फंदे सीधे सीधे ही बुनते हुए। और अब ये उल्टा साइड आ गया है कैप का, तो इस साइड से हमें सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनने हैं। तो यहाँ से यहाँ तक हमने ये एक Salai कंप्लीट कर ली है, यानी कि फर्स्ट रो हमारी कंप्लीट हो गई है और सेकंड रो हम इस साइड से कंप्लीट करेंगे दूसरी Salai. सारे फंदे हमें उल्टे उल्टे ही बुनते जाना है।
तो इस तरह से सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनते हुए हम ये सेकंड रो कंप्लीट कर लेते हैं यहाँ तक। और उसके बाद में इस साइड से हम थर्ड रो कंप्लीट करेंगे सारे फंदे सीधे सीधे बुनते हुए। फिर इस साइड से फोर्थ रो कंप्लीट करेंगे सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनते हुए। सीधे साइड से फंदे सीधे बुनने हैं, उल्टे साइड से फंदे उल्टे बुनने हैं। तो इसी तरह से 4 रो कंप्लीट करके हम आपको दिखा देते हैं। तो देखिए हमने ये 4 रोज बनाकर कंप्लीट कर ली हैं यहाँ तक। अब यहाँ से हम फिफ्थ रो बनाना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ से हमें 4 फंदे बंद करने हैं। तो ये इसे हमने सीधा बुना, सीधे ही बुनने हैं फंदे, सीधा साइड है ये। और अब यहाँ से ये एक फंदा हम बंद करेंगे, ये एक फंदा हमने बंद करा, ये 2, 3 और ये 4, 4 फंदे हमने यहाँ पर बंद कर दिए हैं। और अब ये फिफ्थ रो पूरी हम सीधे सीधे बुनते हुए कंप्लीट कर लेंगे सारी Salai को। तो ये हमने रो 5 यहाँ तक कंप्लीट कर ली है। अब ये उल्टा साइड है कैप का, तो यहाँ से हम रो 6 स्टार्ट करेंगे। तो 4 फंदे हमने इस साइड से बंद करे थे, 4 फंदे हम इस साइड से बंद करेंगे। तो इस साइड से हमें फंदे उल्टे बुनने हैं। ये हमने एक फंदा बंद करा, ये 2, ये 3 और ये 4, 4 फंदे इस साइड से बंद कर दिए। और अब सारे फंदे हम उल्टे उल्टे बुनते हुए ही ये रो 6 भी हम कंप्लीट कर लेते हैं।
ये हमने रो 6 भी यहाँ तक कंप्लीट कर ली है। देखिए दोनों साइड से हमने 4-4 फंदे बंद कर लिए हैं। अब यहाँ से हम रो 7 स्टार्ट करेंगे। तो ये सीधा साइड है, तो इस साइड से हमें फिर से एक फंदा हमें बंद करना है। देखिए ये वाला फंदा जो है वो हम इसके ऊपर से निकाल देंगे। तो एक फंदा और हमने यहाँ पर बंद कर लिया है। पहले 4 फंदे बंद करे थे, एक और कर लिया, 5 फंदे हमने इस साइड से बंद कर लिए हैं। और अब यहाँ से सारे फंदे हम सीधे सीधे ही बुनते जाएंगे और ये रो 7 भी हम कंप्लीट कर लेते हैं। ये हमने रो 7 यहाँ तक कंप्लीट कर ली है। अब यहाँ से हम रो 8 स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ से भी हमें एक फंदा बंद करना है। तो फंदे हमें उल्टे बुनने हैं इस साइड से, और यहाँ से इस फंदे को हम बंद कर देंगे। तो इस साइड से भी हमने पहले 4 फंदे बंद करे थे, अब एक और हमने बंद कर दिया तो 5 फंदे हमने बंद कर दिए हैं इस साइड से भी। और अब यहाँ से ये सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनते हुए हम ये रो 8 भी कंप्लीट कर लेते हैं। ये हमने रो 8 भी यहाँ तक कंप्लीट कर ली है। अब यहाँ से हम रो 9 स्टार्ट करेंगे। फिर से हम एक फंदा यहाँ पर बंद करेंगे। ये वाला फंदा है, इसे हम यहाँ पर बंद कर देते हैं। तो पहले हमने 5 फंदे बंद कर दिए थे, अब एक और फंदा हमने बंद कर दिया, यानी टोटल हमने 6 फंदे इस साइड से बंद कर दिए हैं। तो अब ये रो 9 हम सारे फंदे सीधे सीधे बुनते हुए इसे कंप्लीट करेंगे। ये हमने रो 9 भी यहाँ तक कंप्लीट कर ली है और अब यहाँ से हम रो 10 स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ से फिर से हमें एक फंदा बंद करना है। इस साइड से हमें फंदे उल्टे बुनने हैं। तो ये वाला फंदा बंद कर देते हैं। तो इस साइड से भी हमने पहले 5 फंदे बंद करे थे, एक इस बार और बंद कर दिया, तो इस साइड से भी हमने 6 फंदे बंद कर दिए हैं। अब यहाँ से ये रो 10 हम सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनते हुए कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए हमने ये रो 10 भी हमने कंप्लीट कर ली है और दोनों साइड से हमने 6-6 फंदे बंद कर लिए हैं। और अब यहाँ से जितनी आपको हाइट रखनी हो कैप की उतना आपको ऐसे बुनते जाना है। सीधे साइड से सारे फंदे सीधे बुनने हैं और उल्टे साइड से सारे फंदे उल्टे बुनने हैं। तो इसी तरह से बुनते हुए हम जितनी हाइट रखना चाहें उतना बुन लेंगे। तो इतना हम आपको बुनकर दिखा देते हैं इससे आगे।
तो देखिए हमने इसे यहाँ तक बुन लिया है और इसकी हम आपको टोटल लेंथ बता देते हैं यहाँ से यहाँ तक। तो ये लगभग हमने 11 इंच तक यहाँ से इस Salai से यहाँ तक टोटल 11 इंच लेंथ तक हमने इसे बुनकर कंप्लीट कर लिया है यहाँ तक। और अब यहाँ से Salai में जो हमारे पास फंदे हैं इनको हम आधा आधा कर लेते हैं और बीच में हम स्टिच मार्कर लगा लेते हैं। तो देखिए हमने इसे आधा आधा कर लिया है, आधे हमने फंदे इस साइड रख लिए हैं और आधे इस साइड, और बीच में हमने यहाँ पर सेफ्टी पिन अटैच कर दी है स्टिच मार्कर के लिए। तो अब यहाँ से ये सीधा साइड है कैप का, तो यहाँ से हमें फंदे सीधे ही बुनने हैं। तो देखिए यहाँ तक हमने बुन लिया है और यहाँ पर ये जो स्टिच मार्कर हमने लगाया है इससे पहले यहाँ पर हमारे पास 3 फंदे बचे हैं, 1 2 3। तो ये हमारी डिक्रीज राउंड की फर्स्ट रो है जो हम बना रहे हैं। तो यहाँ से हम फंदा घटाएंगे। तो देखिए यहाँ से हम 2 का 1 करेंगे, यानी कि 2 फंदे हम एक साथ बुनेंगे। ये वाला फंदा भी बुन लेते हैं। तो यहाँ पर हमने एक फंदा घटा लिया है। स्टिच मार्कर को हम इस वाली Salai में ले लेते हैं। अब यहाँ से हम इस साइड से एक फंदा ये हमने बुन लिया और अब इस साइड से भी हम एक फंदा घटाएंगे। तो यहाँ से ये दोनों फंदे पहले हम इस Salai में ले लेंगे और अब हम 2 का 1 करेंगे। तो यहाँ पर भी हमने एक फंदा घटा लिया, एक इधर घटा लिया, एक इधर घटा लिया है और अब बचे हुए फंदे हम सारे सीधे बुन लेते हैं। तो ये हमारी डिक्रीज राउंड की फर्स्ट रो है जो हम बना रहे हैं और कैप का सीधा साइड है। तो ये हमने सारे फंदे बुन लिए हैं, एक रो हमने कंप्लीट कर ली। अब इस साइड से हम सेकंड रो कंप्लीट करेंगे। तो कैप का उल्टा साइड है, इस साइड से हमें सारे फंदे उल्टे ही बुनने हैं। इस साइड से हमें फंदे घटाने नहीं है, जितने हैं उतने सारे बुन लेने हैं ऐसे ही उल्टे उल्टे बुनते हुए।
तो देखिए ये सेकंड रो भी हमने यहाँ तक कंप्लीट कर ली है। अब यहाँ से हम थर्ड रो स्टार्ट करेंगे। तो ये हमारी डिक्रीज रो होगी। तो जैसे कि पहले हमने रो फर्स्ट में यहाँ पर फंदे घटाए थे, वैसे ही हमें घटाने हैं। जो स्टिच मार्कर है इससे 3 फंदे पहले तक, यहाँ तक हमें सारे फंदे सीधे बुनने हैं। सीधा साइड है कैप का, तो फंदे सारे सीधे ही बुनेंगे। देखिए यहाँ तक बुन लिया। अब यहाँ पर हमारे पास 3 फंदे बचे हैं स्टिच मार्कर से पहले यहाँ पर, तो यहाँ से हम एक फंदा घटाएंगे। ये 2 फंदे हमें एक साथ बुनने हैं। ये वाला फंदा भी बुन लेते हैं और अब स्टिच मार्कर को हम इस Salai में ले लेते हैं। अब इस साइड से एक फंदा बुना और ये 2 फंदे स्लिप करें, फिर से इस Salai में लेंगे इन फंदों को हम और दोनों को हम एक साथ बुनेंगे। तो इस साइड से भी ये हमने एक फंदा घटा लिया, यानी कि दोनों साइड से हमने एक एक फंदा घटा लिया और अब बचे हुए फंदे हम सीधे बुन लेते हैं। तो ये हमारी थर्ड रो है, इसे कंप्लीट कर लेते हैं। तो ये हमने थर्ड रो भी यहाँ तक कंप्लीट कर ली है और अब हम फिर से कैप के उल्टे साइड आ गए हैं। तो इस साइड से हमें फोर्थ रो कंप्लीट करनी है। तो ये उल्टा साइड है, तो यहाँ से हम सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनते हुए यहाँ तक ये पूरी Salai कंप्लीट करके यहाँ तक आपको दिखा देते हैं। ये हमने रो 4 कंप्लीट कर ली है। अब यहाँ से हम रो 5 स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर फिर से हम डिक्रीज करेंगे फंदे। तो सीधा साइड है तो वो स्टिच मार्कर है, इससे 3 फंदे पहले तक यहाँ तक हम सारे फंदे सीधे बुन लेते हैं। तो यहाँ तक हमने फंदे बुन लिए। अब 3 फंदे बचे हैं यहाँ पर, तो फिर से हम 2 फंदे एक साथ बुनेंगे, एक फंदा घटाया, ये वाला फंदा भी बुन लेते हैं और स्टिच मार्कर को अब हम इस वाली Salai में ले लेते हैं। यहाँ से एक फंदा बुनेंगे और यहाँ से 2 फंदे स्लिप करेंगे, फिर से इन दोनों फंदों को हम सीधा बुन लेते हैं, एक साथ बुनेंगे, जिससे कि यहाँ पर हमारे पास एक फंदा कम हो जाएगा इस साइड से भी। और अब हम बचे हुए सारे फंदे सीधे बुन लेते हैं। रो 5 ये हमने कंप्लीट कर ली है और अब यहाँ से हम रो 6 कंप्लीट करेंगे, सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनते हुए यहाँ तक। तो रो 6 भी हम आपको कंप्लीट यहाँ तक बनाकर दिखा देते हैं।
ये हमने रो 6 भी कंप्लीट कर ली है। तो डिक्रीजेस हमने कर लिए हैं जितने करने थे हमें। अब हम इसे ऊपर से बंद करेंगे। तो आप चाहें तो यहाँ से सारे फंदे पहले बंद कर लें, जैसे कि आप करते हैं, जैसे भी करते हैं आप, जैसे दो दो फंदे बुन के आप करते हैं वैसे कर लें, जैसे भी आपको आता हो। सारे फंदे बंद करके और फिर आप उसके ऊपर सिलाई लगाकर इसे बंद कर सकते हैं, या फिर आप सिलाई से भी इसे बंद कर सकते हैं। तो ये हम बता देते हैं कि सिलाई से किस तरह से बंद करना है। तो ये जो आधे फंदे हैं यहाँ तक जो स्टिच मार्कर हमने लगाया है, यहाँ तक के सारे फंदे हम दूसरी सिलाई में निकाल लेते हैं, इस सिलाई में ले लेते हैं। तो देखिए ये हमने फंदे आधे आधे कर लिए हैं। तो इनको हमें बंद करना है। तो अब देखिए सिलाई जो है ना, धागा इधर है हमारा और सिलाई का मुंह इधर है, तो ये जो दोनों सिलाइयां हैं इनको हम पलट लेंगे। तो ये फंदे जो हैं वो ये सिलाई जो है इसको हम आप चाहें तो यहाँ से निकाल के और फंदे आप इस साइड से इसमें डाल सकते हैं, जैसे भी आप चाहें वैसे। यहाँ से पकड़े इसे और सिलाई को इस तरह से निकालें और ये फंदे वापस इस सिलाई में डालें इस साइड से। अगर आपको इस तरीके से फंदे छूटने का डर रहता है तो आप पहले दूसरी सिलाई में निकालें, जैसे कि हमने पहले निकाला था, उसके बाद में आप इस सिलाई में डाल सकते हैं। ध्यान रखें एक भी फंदा छूटना नहीं चाहिए। तो देखिए ये हमने सिलाई पलट ली है और इसी तरह से हम इस सिलाई को भी पलट लेते हैं। तो यहाँ से फंदों को आप इस तरह से पकड़ लें जिससे कि ये छूटे नहीं। तो देखिए हमने यहाँ पर सिलाइयाँ पलट ली हैं इस तरह से। ये उल्टा साइड है, ये बाहर की तरफ रखेंगे और कैप का जो सीधा साइड है उसे हम अंदर की तरफ रखेंगे। और अब हम 3 नीडल बाइंड ऑफ करने वाले हैं यहाँ से। तो यहाँ पर दोनों सिलाई में ये फंदे हैं और तीसरी सिलाई से हम ये फंदे बंद करेंगे। तो ये हम आपको बता देते हैं कैसे करना है। तो देखिए कैप का उल्टा साइड है, इसका आप ध्यान रखें, उल्टे साइड को बाहर की तरफ रखना है और फंदे हमें सीधे ही बुनने हैं। पहले हम एक एक, जैसे एक सिलाई में से हम फंदे बंद करते हैं तो इसमें से हम एक एक फंदे बुनते हुए हम फंदे बंद करते हैं। लेकिन यहाँ पर हमारे पास दो सिलाई में फंदे हैं तो यहाँ पर हम एक फंदा इस साइड इस सिलाई में से लेंगे, एक फंदा हम इस सिलाई में से लेंगे। लेकिन यहाँ पर फंदे हमें सीधे बुनने हैं। देखिए यहाँ से ये फंदा हमने लिया, एक फंदा इस सिलाई से और एक फंदा इस सिलाई से, सीधे लेने हैं फंदों को और इन दोनों फंदों को हम एक साथ बुनेंगे।
और दोनों सिलाइयों पर से ये एक एक फंदा हम बुन लेंगे। देखिए ये एक फंदा हमने बुन लिया यहाँ पर दोनों साइड से एक एक फंदा बुनते हुए। अब हम नेक्स्ट फंदा बुनेंगे इस तरह से, दोनों साइड से एक एक फंदा लेना है दोनों सिलाइयों में से और इसे सीधा बुनना है और इन दोनों सिलाइयों पर से फंदा बुन लेंगे। देखिए दो फंदे बुन लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, जो पहला फंदा है इसे दूसरे फंदे के ऊपर से इस तरह से निकालना है, यानी कि इसे हमें बंद करना है यहाँ से। तो ये हमने एक फंदा बंद कर लिया है। इसी तरह से हमें सारे फंदे बंद कर लेने हैं। ये देखिए हमने सारे फंदे यहाँ से बंद कर लिए हैं। आखिरी फंदे को हम थोड़ा सा लूज करेंगे और यहाँ से इस धागे को कट करके और इस पर यहाँ पर गांठ लगा देंगे। बाद में सिलाई लगाकर इस धागे को हम बुनाई में हाइड कर देंगे। तो देखिए यहाँ से टॉप से हमने इसको बिल्कुल अच्छी तरह से फिनिशिंग के साथ में बंद कर लिया है। और यहाँ पर जो हमने 6 रो बनाई थी, हमने जो फंदे घटाए थे यहाँ पर, उसकी वजह से यहाँ पर आप देख सकते हैं हल्की सी गोलाई आ गई है इस तरह से। तो यहाँ पर कॉर्नर नहीं निकलेगा। अगर आपको डिक्रीज नहीं करना है तो सीधे सीधे भी आप रख के डायरेक्ट इसे यहाँ से बंद कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या होगा कि हल्का सा कॉर्नर निकल जाएगा। तो ये फंदे घटाने से यहाँ पर हल्की सी गोलाई आ गई है। देखिए इतना बनाने के बाद में अब हम इसका यहाँ से बॉर्डर बनाएंगे आगे से। अब देखिए यहाँ से हम बॉर्डर बनाएंगे तो यहाँ से हमें फंदे उठाने हैं। तो यहाँ पर सेंटर में जो हमने सिलाई लगाई है, तो जितने फंदे हम इस सिलाई से यहाँ तक उठाएंगे उतने ही फंदे हमें सिलाई से इस साइड उठाने हैं, यानी कि दोनों साइड हमें बराबर से फंदे उठाने हैं। तो देखिए यहाँ से हम सिलाई को इस तरह से एंटर करेंगे और यहीं से हमें फंदे उठा लेने हैं। ये हमने एक फंदा उठा लिया, यहाँ से हम सेकंड फंदा उठा लेते हैं।
दो फंदे उठा लिए हमने, ये देखिए। तो इसी तरह से हमें फंदे उठाते जाना है।
तो देखिए हमने ये फंदे उठा लिए हैं। तो 37 इस साइड से और 37 इस साइड से, टोटल 74 फंदे हमने Salai में उठा लिए हैं। और अब यहाँ से हम एक उल्टा और एक सीधा का बॉर्डर बनाकर तैयार करेंगे। यहाँ पर हमने दो उल्टा और दो सीधा का बॉर्डर बनाया था और यहाँ पर हम एक उल्टा और एक सीधा का बॉर्डर बनाकर तैयार करेंगे।
देखिए ये एक फंदा हमने उल्टा बुना और ये नेक्स्ट फंदा हमने सीधा, फिर एक उल्टा और एक सीधा, फिर उल्टा और सीधा। तो इसी तरह से एक उल्टा और एक सीधे का हमें ये बॉर्डर बनाकर तैयार करना है। ये रो हम आपको कंप्लीट करके दिखा देते हैं। तो देखिए ये Salai हमने यहाँ तक कंप्लीट कर ली है। अब हम इस साइड से बनाएंगे। तो इस साइड से जो फंदा जैसा है उसे हमें वैसे ही बुनना है। उल्टे फंदे को उल्टा और सीधे को सीधा बुनना। जैसे ये वाला फंदा है यहाँ पर, तो ये उल्टा है तो इसको हम उल्टा बुनेंगे, और नेक्स्ट फंदा सीधा है तो इसको हम सीधा बुनेंगे। तो फिर से ऐसे ही एक उल्टा और एक सीधा बुनते हुए हमें ये बॉर्डर बनाकर तैयार करना है। तो देखिए बॉर्डर को हमने यहाँ तक बुन लिया है और बॉर्डर को बनाने में हमने 10 नंबर Salai का यूज़ किया। आप सेम Salai से भी बना सकते हैं। और यहाँ से बॉर्डर की जो हमने चौड़ाई रखी है वो लगभग हमने 1.5 इंच रखी है, 1.5 इंच। आप 1 इंच तक भी रख सकते हैं, 1.5 इंच तक भी रख सकते हैं। और अब यहाँ से हम फंदे बंद करेंगे। देखिए यहाँ से ये उल्टा फंदा है तो इसे हम उल्टा ही बुनेंगे और नेक्स्ट फंदा सीधा है तो इसे हमें सीधा बुनना है। ये हमने बुन लिया। अब पहले फंदे को हम दूसरे फंदे के ऊपर से इस तरह से गिरा देते हैं। तो एक फंदा हमने बंद कर लिया यहाँ पे, नेक्स्ट फंदा उल्टा है तो इसे हम उल्टा बुनेंगे और पहले फंदे को दूसरे फंदे के ऊपर से गिरा देंगे। इस तरह से फंदे बंद करने हैं। नेक्स्ट फंदा सीधा है तो इसे हम सीधा बुनेंगे।
और इस फंदे को दूसरे फंदे के ऊपर से गिरा देंगे। तो जो उल्टा फंदा है उसे उल्टा बुनना है और जो सीधा है उसे सीधा बुनना है। और इस तरह से हम सारे फंदे बंद कर लेंगे। इसी तरह से हम सारे फंदे बंद कर लेते हैं। ये हमने सारे फंदे यहाँ तक बंद कर लिए हैं और अब हम इसे यहाँ से सिलाई लगाकर बंद करेंगे। तो यहाँ से थोड़ा सा एक्स्ट्रा धागा रखेंगे हम और इसे यहाँ से कट कर लेते हैं। और ये जो आखिरी फंदा है इसका जो लूप हमने लूज करा है इसमें से इस धागे को निकाल कर इस तरह से गांठ लगा देंगे और यहाँ से पक्का कर देंगे। और अब यहाँ से हमें इसके ऊपर सिलाई लगाकर इसे बंद करना है।
तो देखिए हमने सिलाई लगा ली है। अब इस धागे को हम बैक साइड में हाइड कर देते हैं बुनाई में इस तरह से दबाकर, और एक्स्ट्रा धागे को हम यहाँ से कट कर देते हैं और जो दूसरा धागा है उसे भी हम इसी तरह से बुनाई में दबा देते हैं। तो देखिए हमने धागे भी बुनाई में दबा दिए हैं और हम इसे राइट साइड टर्न कर लेते हैं। तो इस तरह से ये हमने 1 से 2 साल तक के बच्चे के लिए Monkey Cap बनाकर तैयार कर ली है। इस तरह से आप बड़ों के लिए भी कैप बनाकर तैयार कर सकते हैं, लेकिन स्टार्टिंग में फंदे ज़्यादा लें। इस कैप को बनाने में हमने 2 प्लाई yarn का यूज़ किया है। यहाँ से आप देख सकते हैं काफ़ी स्ट्रेचेबल है, नेक पर आसानी से फिट आ जाएगी और यहाँ से भी ये स्ट्रेचेबल है। इस तरह से आप भी ये Monkey Cap बनाकर तैयार कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। इसी तरह के और नए वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। नए वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए सब्सक्राइब बटन के पास में जो बेल आइकन है उस पर भी ऑल के साथ में ज़रूर क्लिक कीजिएगा, जिससे कि हम जैसे ही कोई नया वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा।